हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के कामों को लेकर और उनको मिलने वाले उनके पारिश्रमिक से संबंधित हम इसमें लेंगे सर्वे रिपोर्ट। यानी कि यदि आप आंगनबाड़ी सेविका हैं या आंगनबाड़ी सहायिका हैं या आंगनबाड़ी से आपका ज़रा भी कोई रिलेट है, जैसे कि आप आंगनबाड़ी केंद्रों से बच्चों को पूरक पोषाहार प्राप्त करते हैं या आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों को भोजन के लिए भेजते हैं, या आपके आंगनबाड़ी केंद्र पर बच्चे आपके स्कूल पूर्व शिक्षा ले रहे हैं या आप आंगनबाड़ी केंद्रों पर जाकर के टीकाकरण कराते हैं। यदि आप किसी भी रूप से आंगनबाड़ी केंद्र पर जुड़े हुए हैं तो आप इस रिपोर्ट में, इस सर्वे में आपकी भागीदारी महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता जो काम करती हैं और उसके बदले में सरकार जो उन्हें पारिश्रमिक देती है, इससे आप लोग कितना संतुष्ट हैं? क्या आपको लगता है कि आंगनबाड़ियों का मानदेय बढ़ना चाहिए? क्योंकि जिस प्रकार से आप लोगों ने देखा कि लोग तरह तरह के चुनावी ओपिनियन पोल लगाते हैं, कोई कुछ लगाता है, उसी से हम लोगों ने भी सोचा कि हम भी एक सर्वे करते हैं और इस सर्वे में हम लोग देखेंगे कि आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के काम क्या है और उस काम के बदले में क्या आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका को जो मानदेय मिलता है, जो पारिश्रमिक मिलता है, क्या वह सही है? और आप लोगों से यह भी एक रिक्वेस्ट है कि आप जिस भी स्टेट से हो, जिस भी ज़िले से हो, जिस भी ब्लॉक से हो, यह कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके क्षेत्र में जो आंगनबाड़ी केंद्र चलता है वहाँ पर आंगनबाड़ी सेविकाओं की, सहायिकाओं की क्या भूमिका है और आप उनके काम से कितने संतुष्ट हैं। या यदि आप सेविका सहायिका हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि क्या आप भी यह जो काम है उस काम को अपना अंजाम देते हैं और अपने काम में आपकी कितनी भागीदारी है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं एक आंगनबाड़ी सेविका का उसके सेंटर पे काम। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सामान्यतः उसी गांव की होती है तथा वह गांव के स्वास्थ्य संबंधित मुद्दों को उसकी आवश्यकताओं से पूरी तरह से अवगत होती है, क्योंकि वह अपने पोषक क्षेत्र के परिवारों के साथ संपर्क बनाए रखती है। आप लोगों को पता है कि वह संपर्क उसका क्या है और कैसा है, इसी वीडियो में हम लोग आगे देखेंगे। प्रत्येक माह प्रत्येक बच्चे का वजन करना तथा उसका विकास रिकॉर्ड यानी कि पोषण ट्रैकर ऐप में भी ग्रोथ मॉनिटरिंग में भरना, साथ ही साथ उसे अपने पंजी में भी दर्शाना। भले ही केंद्रों पर वजन मशीन नहीं है, लेकिन सेविका कहीं से भी वजन मशीन लेकर के, हाइट मशीन लेकर के किसी तरह से प्रत्येक महीने बच्चे का वजन करती है और बच्चे के वजन को अभिभावक से बताती भी है, समझाती भी है कि क्या आपके बच्चे का वजन पिछले माह में क्या था और इस माह में क्या है। छः वर्ष के कम आयु के बच्चों के मातृ एवं बाल सुरक्षा कार्डों का रखरखाव करना तथा दौरे पर आने के बाद से वह भी बताना कि इस कार्ड के अनुसार बच्चे का ग्रोथ मॉनिटरिंग क्या है, टीका क्या लगा और कौन सा टीका बाकी है। तीन से छः वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों के लिए स्कूल पूर्व शिक्षा यानी कि गैर औपचारिक गतिविधियों को संचालित करना। आप लोगों को पता है जो आंगनबाड़ी केंद्र पर बच्चे पढ़ने आते हैं उनकी आयु तीन से छः वर्ष की होती है। वहाँ पर जो भी बच्चों को पढ़ाना रहता है, जैसे कि स्कूल पूर्व शिक्षा में बच्चों को जो भी ज्ञान देना रहता है वह ज्ञान देना और साथ ही साथ बच्चों को पूरक पोषाहार की भी व्यवस्था कराना। स्थानीय रूप से उपलब्ध भोजन स्थानीय व्यंजनों के आधार पर यानी कि मेन्यू के अनुसार बच्चों को भोजन उपलब्ध कराना। स्वास्थ्य एवं पोषण शिक्षा प्रदान करना, शिशुओं को अपना दूध पिलाने, शिशुओं का आहार संबंधित प्रक्रियाओं का माता को परामर्श देना। जैसा कि आप लोगों को पता है, प्रत्येक महीने की 19 तारीख को आंगनबाड़ी केंद्रों पर अन्नप्राशन दिवस मनाया जाता है और इस अन्नप्राशन दिवस में आंगनबाड़ी सेविका यह बताती है कि किस प्रकार से जब बच्चा छः माह पूरा कर जाता है तो उसे ऊपरी आहार में क्या देना चाहिए, क्यों देना चाहिए और कैसे देना चाहिए। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं कि सार्वजनिक स्वास्थ्य केंद्र के कर्मचारियों को टीकाकरण एवं स्वास्थ्य जांच, साथ ही साथ प्रसव पूर्व की प्रसवोत्तर जांच में सहायता करना, यानी कि जो टीकाकरण होता है, टीकाकरण में जो भी गर्भवती महिलाएं आती हैं उनका वजन लेना, हाइट लेना, साथ ही साथ गर्भवती महिलाओं को प्रत्येक माह के सात तारीख को उनका गोद भराई करना और गोद भराई के दौरान सभी प्रमुख संदेशों को देना, जिससे कि उसका आने वाला बच्चा कमज़ोर ना हो और बच्चा कुपोषित ना हो। साथ ही साथ उसको टेक होम राशन में जो भी मौजूद है, जो भी मेन्यू के अनुसार है, उसे टेक होम राशन का वितरण करना। घरों में दौरान करना यानी कि गृह भ्रमण करना, गृह भ्रमण करके बच्चों की पहचान करना और पीएचसी पर रेफर करना। जैसे कि यदि वह बच्चा अति कुपोषित की श्रेणी में है या किसी अन्य प्रकार का जोखिम का सामना कर रहा है तो हम अभिभावक का और पीएचसी अधिकारियों का संपर्क भी स्थापित करते हैं। जैसे कि दस्त, हैजा आदि के आपातकालीन मामलों को स्वास्थ्य केंद्र में भेजना, किशोर और किशोरियों के लिए विभिन्न स्कीमों को क्रियान्वयन में मदद करना, साथ ही साथ आंगनबाड़ी केंद्रों पर जो भी योजनाएं होती हैं उन योजनाओं को आम जन मानुस तक पहुंचाना, जैसे कि प्रधानमंत्री मातृवंदन योजना, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना। साथ ही साथ आप लोगों को पता है कि कभी भी आंगनबाड़ी वर्करों को पारिवारिक जनगणना में लगा दिया जाता है, जाति जनगणना में लगा दिया जाता है, पोलियो में लगा दिया जाता है, फाइलेरिया दवा के वितरण में लगा दिया जाता है या अल्बेंडाजोल की गोली के वितरण में लगा दिया जाता है या कुष्ठ रोग की पहचान की जनगणना में लगा दिया जाता है। यानी कि जो भी आंगनबाड़ी वर्करों को जो भी काम दिया जाता है सभी कार्यों को आंगनबाड़ी वर्करों को करना रहता है। आप लोग देख रहे हैं जो यह रैली, यह रैली भी उसी से संबंधित है। चुनाव में मतदाता जागरूकता अभियान को लेकर के या कोई भी कार्यक्रम हो, हर एक कार्यक्रम में हर एक फील्ड में आंगनबाड़ी वर्करों को उतारा जाता है। आप लोगों ने सुना भी होगा कि एक तरह से यह कहावत, एक मुहावरा भी बन गया है कि जहाँ न जाए कोई गाड़ी वहाँ पहुँचे आंगनबाड़ी। यानी कि जो काम किसी के भी बस के नहीं रहती है, चाहे वह कितना भी छोटा काम हो या बड़ा काम हो, सभी कामों में आंगनबाड़ी वर्करों को जोड़ा जाता है। अब देख लेते हैं आंगनबाड़ी सहायिका का काम क्या है। आंगनबाड़ी सहायिका का भी काम वही होता है कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों को बुला करके लेना, साथ ही साथ आंगनबाड़ी केंद्रों की साफ सफाई, आंगनबाड़ी केंद्रों के आसपास के जगहों की साफ सफाई, आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों को मेनू के अनुसार जो भोजन मिलता है समय से बच्चों को भोजन बनाना, परोसना, खिलाना और बर्तन धोना। यानी कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर जो साफ सफाई की व्यवस्था करनी रहती है, साथ ही साथ आंगनबाड़ी सेविका द्वारा जो भी एक्टिविटी की जाती है, जो भी गतिविधि की जाती है, उसमें आंगनबाड़ी सहायिका की भूमिका अहम होती है। जैसे कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर कराए जाने वाले अन्नप्राशन दिवस, गोद भराई या अन्य कोई भी एक्टिविटी हो, उसमें अभिभावक को बुला करके लाना, वहाँ पर बैठना, साथ ही साथ यदि सेविका कोई एक्टिविटी कर रही है तो उसमें सहायिका का अनिवार्य है, क्योंकि आप लोगों को पता है सेविका और सहायिका एक साइकिल के ऐसे पहिए हैं कि यदि एक निकल जाए तो दूसरा काम नहीं कर सकता है, यानी कि वह साइकिल बेकार हो जाएगी। तो एक आंगनबाड़ी केंद्र जो कि 800 से लेके 1000 की जनसंख्या के बीच में रहती है और वहाँ पर 1000 जनसंख्या का जो भी लाभुक होते हैं उस पॉपुलेशन के अनुसार उस लाभुकों को जो भी लाभ देना होता है, चाहे वह लाभ औपचारिक रूप से हो या अनौपचारिक रूप से हो, चाहे वह लाभ स्पष्ट दिखाई दे रहा हो या वह संदेशों के द्वारा दिया जाने वाला लाभ हो, लेकिन सेविका सहायिका की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। और इसके बदले में सरकार उन्हें क्या दे रही है? अभी आंगनवाड़ी वर्करों को जो है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों को मिला करके सात हज़ार रुपये सेविकाओं को और चार हज़ार रुपये सहायिकाओं को दी जा रही है। आप बताइए कि इस बढ़ती महंगाई में जहां यदि एक लीटर दूध सेविकाएं अपने घर के लिए ला रही हैं तो वहाँ पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये केवल दूध का हो जा रही है। यदि एक गैस सिलेंडर ले रही हैं, एक हज़ार रुपये केवल गैस सिलेंडर का हो रहा है। यदि तीन हज़ार रुपये ऐसे निकाल दिया जा रहा है तो बचे हुए चार हज़ार रुपये में तो घर का राशन और घर का खर्च भी नहीं हो रहा है। साथ ही साथ एक आंगनवाड़ी वर्कर के साथ में उसके बच्चों को भी पढ़ना पड़ता है, उसके अभिभावक को भी पढ़ना पड़ता है, तब जा कर के एक आंगनवाड़ी सेविका का कार्य पूरा होता है। क्योंकि आप लोगों को पता है आंगनबाड़ी सेविकाओं का जो काम है पूरी तरह से डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ला करके कर दिया है। डिजिटल प्लेटफॉर्म पे काम करना हर एक आंगनबाड़ी सेविका के बस की बात नहीं होती है। साथ ही साथ उन्हें जितनी सारी पंजियाँ मेंटेन करनी रहती है, जितने ब्लॉक्स के चक्कर काटने रहते हैं, रिपोर्ट जमा यह सभी काम सेविका खुद से नहीं कर पाती है, क्योंकि आंगनवाड़ी वर्कर्स पे जितना काम रहता है, मैं सहायिका का काम जो है कि सहायिका स्वयं से कर लेती है, क्योंकि सहायिका का काम एक सेंटर तक ही सीमित रहता है। लेकिन आंगनबाड़ी सेविका का काम जो है कि पूरे ब्लॉक्स के चक्कर काटने से लेकर के और ऑनलाइन तक करने को लेकर के होता है, जिस वजह से आंगनबाड़ी सेविका खुद अपना काम पूरा नहीं कर पाती है, उसे हेल्प लेना ही पड़ता है। और ऐसे में तीन चार लोग लगे हुए हैं एक आंगनबाड़ी सेविका का काम करने के लिए, क्योंकि एक आंगनबाड़ी सेविका यदि काम करती है तो उसका पति घर छोड़ करके बाहर कमाने के लिए भी नहीं जा सकता है, क्योंकि एक सेविका का काम अक्सर ब्लॉक के चक्कर काटना, रिपोर्ट जमा करना, ऑनलाइन सर्वे करना, ऑनलाइन रिपोर्ट जमा करना, यह सब सेविका अकेले नहीं कर पाती है। ऐसे में जिस घर के सभी सदस्य आंगनबाड़ी सेविका के कामों में लगे हुए हैं और वहां पर सात हज़ार की न्यूनतम मजदूरी एक आंगनबाड़ी सेविका को मिल रहा है, यह बेहद ही निंदनीय है। यदि आप लोग को लगता है कि मेरे द्वारा कही गई जो भी बातें सत्य हैं या उसमें कुछ कमी रह गई है, कुछ बातें छूट गई हैं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपना पूरा विचार दें, पूरी राय दें, ताकि हम लोग आने वाले नेक्स्ट वीडियो में कुछ सुधार कर सके और आंगनबाड़ी सेविका एवं सहायिका संबंधित सभी प्रकार की जानकारियाँ ला सके। आप लोगों को पता है मेरे इस चैनल से आंगनबाड़ी से जुड़ी प्रत्येक प्रकार की ज़रूरी इन्फॉर्मेशन मिलती है, चाहे आंगनबाड़ी केंद्र पर पढ़ाए जा रहे बच्चों की एक्टिविटी हो या आंगनबाड़ी केंद्रों पर कराए जा रहे किसी भी प्रोग्राम की एक्टिविटी का वीडियो हो। साथ ही साथ आंगनबाड़ी केंद्रों पर मेंटेन किए जा रहे सभी प्रकार की पंजियाँ, पोषण ट्रैकर ऐप, न्यूज़पेपर, आंगनबाड़ी से रिलेटेड हर एक प्रकार की जानकारी के लिए आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एक लाइक कर दें, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं कि जो यह मैंने वीडियो बनाया है इसमें आप लोगों के काम को, एक आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के काम को और उसके साथ किए जा रहे सरकार के सौतेले व्यवहार को लाने का प्रयास किया है। इसी प्रकार से आंगनबाड़ी सेविकाओं के हक की आवाज़ हम लोग उठाते रहेंगे। बस आपसे यही रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे आंगनबाड़ी के अन्य व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें, ताकि सभी बहनों को पता चल सके कि एक आंगनबाड़ी सेविकाओं की दुर्दशा में किस प्रकार से सरकार कितना जिम्मेदार है और स्वयं सेविका भी कितनी जिम्मेदार है। स्वयं सेविका जिम्मेदार है, इसकी चर्चा आने वाले नेक्स्ट वीडियो में करूंगी कि क्यों मैंने ऐसे कहा कि हमारी जो यह स्थिति है उसमें सेविका स्वयं जिम्मेदार है।